आज की इस वीडियो में मैं आपको करवाने वाली हूँ reasoning के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पेंशन दे रखा है और उसको इस तरह से चेंज कर दिया गया है। उसी तरह यहाँ पे क्वालिटी दे रखी है, उसको भी चेंज कर दिया गया है, तो बताना है प्रोडक्ट को चेंज करके क्या आएगा। इसको सोल्व इस तरह करेंगे, पहले हम पेंशन को कंप्लीट लिख लेते हैं। जब पेंशन को लिख लेंगे तो उसके नीचे जो हमारा वर्ड दे रखा है वो भी लिख लेते हैं। अब हमें देखना होगा कि किस तरह से इसको चेंज किया गया है। तो देखिए पी का इसने एन बना दिया है और बाकी सभी वर्ड सेम है, बाकी सभी वर्ड बिल्कुल सेम है, ओ का ओ ही रखा है इन्होंने, बाकी सब कुछ सेम है। और फिर एन का क्या बना दिया गया है, पी बना दिया गया है। मतलब फर्स्ट वर्ड को लास्ट वर्ड में रिप्लेस कर दिया है और लास्ट वर्ड को हमें फर्स्ट वर्ड में रिप्लेस कर दिया गया है। तो बताना है इसमें क्वालिटी का क्या आएगा। तो क्वालिटी का देखिए क्यू है पहला वर्ड और पहला वर्ड इसने लास्ट वर्ड में चेंज कर दिया है और जो वाई है जो लास्ट वर्ड उसको फर्स्ट वर्ड में चेंज कर दिया है, बाकी सब कुछ एज it is है। तो इसी तरह हम प्रोडक्ट को चेंज कर लेते हैं। तो पहला वर्ड हमारा पी है और इसको चेंज करेंगे तो क्या आ जाएगा, लास्ट वर्ड में चेंज करना तो यहाँ पे आ जाएगा टी। बाकी सभी वर्ड सेम रखने हैं तो सेम इसको रख लेते हैं। बाकी वर्ड जो हम सेम रखेंगे और जो बचा हमारा लास्ट वर्ड क्या है, टी है। और टी को किस में चेंज करना है, हमें पहले वर्ड में चेंज करना है। तो यहाँ पे क्या था, लास्ट वर्ड टी था, इसको चेंज करेंगे पहले वर्ड में तो आ जाएगा यहाँ पे पी। तो ये हमारा इसका आंसर बन गया है। मतलब फर्स्ट वर्ड को लास्ट में चेंज किया और लास्ट को इसमें फर्स्ट में चेंज किया है। और जो ये आंसर आपको दिख रहा है ये ऑप्शन नंबर वन में दिख रहा है और ऑप्शन नंबर वन हमारा राइट हो जाएगा। I think आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसे बताना है जैसे रेड का इसमें थ्री दे दिया गया है, बोतल का इसमें सिक्स दे दिया गया है, तो मोबाइल का क्या आएगा। तो इस, ये सबसे आसान क्वेश्चन है। तो देखिए रेड में कितने वर्ड्स दिख रहे हैं आपको, थ्री वर्ड्स दिख रहे हैं तो थ्री इसमें आ गया। बोतल में कितने वर्ड्स दिख रहे हैं आपको, सिक्स वर्ड दिख रहे हैं तो सिक्स इसमें आ गया। इस तरह मोबाइल में कितने वर्ड हैं, मोबाइल में सिक्स वर्ड्स हैं और सिक्स वर्ड्स है तो ऑप्शन नंबर थ्री में सिक्स दे रखा है तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा राइट हो जाएगा। I think ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें ये सीरीज दे रखी है और इस सीरीज में बताना है क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। तो देखिए जब हम W में से एक माइनस करेंगे तो क्या आ जाता है, V, जब हम एक माइनस करते हैं। उसी तरह V में से जब हम टू माइनस करते हैं तब आता है हमारा T, और T में से जब हम थ्री माइनस करेंगे तब हमारा जो इसका फर्स्ट वर्ड है वो आ जाएगा, तो वो आ जाएगा हमारा, हमारा Q, जब T में से थ्री माइनस करेंगे। और जब Q में से जब हम फोर माइनस करेंगे तब हमारा कौन सा वर्ड आ जाएगा, M आ जाएगा। जब कितना माइनस करेंगे, फोर। तो मतलब पता चल गया फर्स्ट वर्ड क्या है, Q है, और Q first word इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा रॉन्ग हो गया है। तो देखिए नेक्स्ट वर्ड चेक कर लेते हैं।
फर्स्ट वर्ड हमें पता चल गया क्यू है और इस ऑप्शन में हमारा क्यू नहीं है, तो नेक्स्ट वर्ड चेक करते हैं। नेक्स्ट वर्ड कैसे आएगा, तो देखिए के में हम वन प्लस कर देते हैं, वन प्लस कर देते हैं, एल में हम टू प्लस कर देते हैं, तब एन आ जाएगा, और एन में जब हम थ्री प्लस करेंगे ना, तब हमारा क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। तो अगला वर्ड भी हमें क्या मिला, क्यू मिला, और क्यू किस ऑप्शन में है, नेक्स्ट वर्ड हमारा Q only and only first option में दे रखा है, तो फर्स्ट ऑप्शन ऐसे हमारा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आपको ये समझ में आया होगा, पहले हमने क्या किया था, माइनस किया था, अब नेक्स्ट टाइम हमने इसमें क्या किया, प्लस कर दिया है। ऐसे ही आप दोनों और जो बचे हैं उसको सोल्व कर सकते हैं। आई थिंक आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसका राइट आंसर है फर्स्ट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है twelve, twenty four, forty eight, eighty four और वन थर्टी टू। तो बताना है क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। इस क्वेश्चन को सोल्व इस तरह करेंगे, जब हम ट्वेल्व की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तब क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर। अब देखिए नेक्स्ट हमें लाना है फोर्टी एट। फोर्टी एट किस तरह आएगा, ट्वेल्व की मल्टीप्लाई जब हम फोर से करेंगे तो क्या आ जाएगा, फोर्टी एट आ जाएगा। नेक्स्ट लाना है एट्टी फोर, तो ट्वेल्व की मल्टीप्लाई जब सेवन से करेंगे तब हमारा क्या आ जाएगा, एट्टी फोर। तो आप देखिए कि यहाँ पे टू आ रहा है, कभी फोर आ रहा है, कभी सेवन आ रहा है। तो इसको कैसे करेंगे, जब टू में से हम माइनस करेंगे टू, सॉरी प्लस करेंगे टू, कितने प्लस करेंगे टू, जब टू में से हम प्लस करेंगे टू तो आ जाएगा हमारा फोर। फिर से बता देती हूँ मैं आपके यहाँ से, जब टू में से हम प्लस करेंगे टू तब क्या आ जाएगा हमारा फोर, और जब फोर में प्लस करेंगे थ्री तब आ जाएगा हमारा सेवन। तो इसी तरह नेक्स्ट आने वाली संख्या में हम क्या करने वाले, प्लस करने वाले हैं फोर। तो ट्वेल्व में जब हम मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन में प्लस करेंगे फोर तो आ जाएगा इलेवन, और जब ट्वेल्व की मल्टीप्लाई इलेवन से करेंगे तब हमारा आ जाएगा one thirty two. One thirty two आ गया, देखिए हमारा वन थर्टी टू आ गया है। तो इसी तरह अब नेक्स्ट यहाँ पे इलेवन में कितना प्लस करना है हमें, प्लस करना है फाइव। जब इलेवन में प्लस फाइव करेंगे तो आ जाएगा हमारा ट्वेल्व मल्टीप्लाई में सिक्सटीन, और जब सिक्सटीन करेंगे इसकी मल्टीप्लाई करेंगे इससे तब आ जाएगा वन नाइन्टी टू, और वन नाइन्टी टू किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर वन में है, तो ऑप्शन नंबर वन हमारा राइट हो जाएगा। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। बस इसमें क्या करना है, जिस जो हम टू से टू की जो मल्टीप्लाई करते हैं उसके बाद नेक्स्ट में फोर की मल्टीप्लाई किया, मतलब इसमें टू प्लस किया है, फिर इसमें फिर हमने थ्री प्लस किया है, फिर हमने फोर प्लस किया है, फिर हमने फाइव प्लस किया है, और फिर हमारा आंसर वन नाइन्टी टू आ गया है। आई थिंक आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ ट्राइड दे रखा है और फ्रेश दे रखा है और हेवन दे रखा है। ट्राइड का कोड है 56, फ्रेश का कोड है 56 और हेवन का कोड बताना है। तो देखिए ट्राइड का कोड 56 किस तरह से है, जब हम इन सभी को वर्ड को ऐड करते हैं, मतलब इनकी जो प्लेस वैल्यू, मतलब जैसे कि टी यहाँ पे अल्फ़ाबेट में नंबर आता है इसका ट्वेंटी, तो जब हम इनको ऐड करते हैं तब हमारा फिफ्टी सिक्स आता है। तो देख लेते हैं हम करके ऐड। तो देखिए टी का हो गया ट्वेंटी, आई का हो गया नाइन, ये एटीन हो गया हमारा आर का, और फाइव हो जाता है ई का, और फोर हो जाता है हमारा डी का। जब इनको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स। ये हमारा फिफ्टी सिक्स आ गया। इसी तरह हम फ्रेश को सोल्व कर लेते हैं। फ्रेश का जो एफ का होता है एट और आर का होता है एटीन, ई का फाइव, एस का नाइनटीन और एच का एट। इनको भी सभी को ऐड करेंगे तब क्या आ जाएगा हमारा फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा, यहाँ पे फिफ्टी सिक्स आ गया है। इसी तरह हम इसको भी सोल्व कर लेते हैं। एच का होता है एट, ई का होता है फाइव, ए का होता है वन, वी का होता है ट्वेंटी टू, ई का होता है फाइव, एन का होता है फोर्टीन। जब इनको ऐड करेंगे तब कितना आ जाएगा फिफ्टी फाइव, और फिफ्टी फाइव ऑप्शन नंबर किस में है, ऑप्शन नंबर टू में है। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा ऐसे करके सही हो जाएगा। आई थिंक आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो देखिए इसको सोल्व करने के लिए आपको अल्फ़ाबेट के सभी नंबर्स याद होने चाहिए, उसी के कारण आप इसको सोल्व कर पाओगे। तो ये वीडियो इतनी थी आज की इस वीडियो में इतना ही, और इसी तरह से आप और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching this video.